Hello friend, welcome to my kitchen. आज मैं शेयर करूंगी आपके साथ सोया बड़ी की बहुत ही हेल्दी कबाब की रेसिपी। इसे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, बहुत ही हेल्दी तरीक़ों से बनाएंगे। मैदा का इस्तेमाल हम बिल्कुल नहीं करेंगे। बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार होगा। अगर आपको मेरी ये मेहनत और मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करती हूँ इस रेसिपी को बनाना। सोया बड़ी की कबाब बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे सोया बड़ी। सोया बड़ी को मैंने पानी में भिगोने के लिए रख दी हूँ। अब यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार ली हूँ। अब मिक्सी जार में हम सोया बड़ी डाल देंगे, लेकिन ध्यान दीजिएगा निचोड़ के अच्छी तरह से निचोड़ कर फिर आप सोया बड़ी को डालिएगा ताकि थोड़ी भी पानी ना रहे सोया बड़ी में। अब इसके अंदर हम डाल देंगे चार हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी लहसुन की कलियां। डालने के बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। अब इसे हम एक बोल में डाल देते हैं। इसे ग्राइंड करते समय लगातार मिक्सी को नहीं चलाएं। मिक्सचर को एक बार खोलकर फिर मिक्स कर लीजिएगा, फिर आप मिक्सी को चलाइएगा। इससे क्या होगा कि ये मिक्सचर दरदरा पीसकर तैयार होगा और हमें दरदरा ही पीसना है सोयाबड़ी को। अब मैं डाल दूंगी इसमें बारीकी से चॉप किया हुआ शिमला मिर्च, एक बड़े साइज का शिमला मिर्च है ये। बारीकी से चॉप किया हुआ प्याज, जितना हो सके उतना बारीकी से आप चॉप कीजिएगा। साथ ही साथ हम डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर। अब इसमें हम डाल देंगे बेसन। बेसन के बदले में आप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने पहले भी आपको बोली थी कि मैं हेल्दी तरीक़ों से बनाऊंगी, इसलिए मैं बेसन का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे आधा कटोरी बेसन। आधा कटोरी बेसन के डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब मैं डाल दूंगी थोड़ी सी फ्रेश धनिया का पत्ते। बेसन का इस्तेमाल नहीं करेंगे तब कबाब जब फ्राई करेंगे आप तो इसे सॉफ्ट हो जाएगा कबाब और फिर फ्राई करने के टाइम कबाब खुल जाएगा। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो थोड़ी सी बेसन आप और डाल सकते हैं। अब देख लीजिएगा अच्छी तरह से कि बाइंडिंग हो रहा है या नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो थोड़े से बेसन आप फिर से ऐड कर सकते हैं इसमें। अब मैं हाथों में थोड़ी सी ऑयल ग्रीस कर लूँगी। ऑयल ग्रीस करने के बाद थोड़ा सा पोर्शन लेकर हम कबाब का शेप दे देंगे। देखिए मैंने कबाब का शेप दे दी हूँ और सारे हम ऐसे ही कर लूँगी। यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दी हूँ। इसे हम सेलो फ्राई करेंगे, इसीलिए मैं थोड़ी सी तेल को गर्म होने के लिए रखी हूँ। अगर आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं।
लेकिन गैस का फ्लेम लो करके ही आप इसे फ्राई कीजिएगा। अब इसे पलट देते हैं। गैस का फ्लेम अगर आप हाई रखिएगा तो से कबाब क्या होगा कि ऊपर से ब्राउन कलर का हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए आप गैस का फ्लेम लो करके ही कबाब को फ्राई कीजिएगा। इसे आप चाय के साथ स्नैक का रूप में खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। देखिए हम लोग का कबाब सेलो फ्राई हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और सारे कबाब हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। इसे एक प्लेट में निकालने के बाद इसे हम सर्व कर लेंगे। मैंने सर्व कर लिया है और मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो चाय के साथ भी इसे खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में।